आरंभ है प्रचंड। तो किस चीज का आरंभ है देखते हैं। यहां पर डेरिवेटिव चैप्टर स्टार्ट होने जा रहा है। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बहुत ही ज्यादा वेटेज है इसको फाइनल एग्जाम में, सब लोग जानते होंगे, बराबर। जिनको पता नहीं है, जो लोग जानते नहीं है उनके लिए बता रहा हूं, जान लो, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बराबर। अठारह से बीस मार्क तक इसके ऊपर आ जाएगा, बराबर। इतने मार्क्स आपको अठारह से बीस सिर्फ इस चैप्टर पे मिलेंगे, और ये चैप्टर अगर आया तो ही अगला चैप्टर आएगा, नहीं तो अगला भी नहीं आएगा। वो आया तो अगला आएगा, मतलब डेरिवेटिव अगर नहीं आया, डेरिवेटिव अगर आपका परफेक्ट नहीं हुआ तो लगभग आपका ये जो सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स नहीं पास होना बहुत मुश्किल है, हो ही नहीं सकते, क्योंकि डेरिवेटिव पे ही सब कुछ है। क्योंकि डेरिवेटिव चैप्टर है, एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव, उसमें भी डेरिवेटिव है, इंटीग्रेशन, सब डेरिवेटिव के बिना इंटीग्रेशन तो हो ही नहीं सकता। डेरिवेटिव पता हो तभी तो इंटीग्रेशन कर सकते हो, बराबर। उसके बाद डिफरेंशियल इक्वेशन, उसमें भी डिफरेंशिएशन है, नाम ही है डिफरेंशियल इक्वेशन, तो उसके बिना तो लास्ट चैप्टर और फर्स्ट चैप्टर अगर छोड़ा मतलब एक तो सब कुछ डेरिवेटिव है, बराबर। तो तो डेरिवेटिव के बिना कुछ नहीं हो सकता। सो रिमेंबर this, ऐसा मत सोचो पिछले मैथमेटिक्स में बेसिक मैथमेटिक्स में ट्रिग्नोमेट्री छोड़ा तो पास हो सकते थे, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, करना ही पड़ेगा। और तब भी मैंने बताया था ट्रिग्नोमेट्री अच्छे से करो, डेरिवेटिव में काम आएगा। क्योंकि यहाँ पर देख रहे हो साइन एक्स कॉस एक्स, ये ट्रिग्नोमेट्री है, उसका डिफरेंशियल ट्रिग्नोमेट्री के पिछले फॉर्मूले यूज करेंगे हम, करने वाले हैं, बराबर। जैसे कि हमने फंक्शंस में भी किया था यूज। ओके ओके ओके, तो शुरू करते हैं। इतना तो पता चल गया, बहुत ही और बहुत ही मजेदार है, बहुत ही आसान है। जैसे हमने ट्रिग्नोमेट्री परफेक्ट किया वैसा ही है, मुश्किल है नहीं, बराबर। बस आपने कभी देखा नहीं होगा, या फिर जब देखा होगा तब अच्छे से किया नहीं होगा, इसलिए मुश्किल लग रहा होगा, लेकिन मुश्किल है क्या? बिल्कुल नहीं। हम उसको आसान बनाएंगे, जैसे कि हर टॉपिक हम आसान बनाते, इसको भी आसान बनाएंगे, और इतना आसान बनाएंगे आपके लिए खेल बन जाएगा, बच्चों के खेल। So be with me, end तक देखना, अच्छे से देखना, एक भी पॉइंट मिस मत करना, क्योंकि हर एक जो मैं बोलूंगा हर एक चीज वो कहीं ना कहीं इससे रिलेटेड होगी, बराबर। तो ध्यान से सुनना है और ध्यान से देखना है। ओके सर, शुरू करते हैं। बेसिक्स ऑफ डेरिवेटिव लूंगा मैं यहाँ पर, बेसिक्स पहले बताऊंगा, डायरेक्ट प्रॉब्लम से जाने से अच्छा आपको थोड़ा बहुत पता हो। जैसे कि हमने ट्रिग्नोमेट्री का भी बेसिक देखा, फिर आगे बढ़े तो आपको मजा आया, सिमिलरली हम यहाँ पर देखते हैं। तो आपको इस चैप्टर के दौरान यहां से आगे ये d by d x, d upon d x बहुत दिखेगा, d upon D x दिखेगा। बहुत सारे लोग पहली बार डेरिवेटिव देख रहे हैं, इसलिए मैं बेसिक से जा रहा हूं, छोटी से छोटी से इससे शुरुआत कर रहा हूं, बराबर। ये d by D x कहां से आया वो वहां पर नहीं जा रहे हम, d by D x से हम स्टार्ट करेंगे। इसको हम पढ़ेंगे कैसे, इसको हम पढ़ेंगे कैसे, डेरिवेटिव ऑफ, इसको पढ़ेंगे कैसे, यहां पर लिख रहा हूं मैं, या फिर यहां पर मैं लिख देता हूं, फिर से एक फॉर्मूला लिख देता हूं। इसको कैसे पढ़ेंगे मैं बता देता हूं, ये वाला, बराबर। इसको पढ़ेंगे कैसे, derivative of x with respect to x is one. क्या ये derivative of x with respect to x is one, मतलब पढ़ा कैसे मैंने, ये d by D x मतलब डेरिवेटिव, बराबर, डेरिवेटिव ऑफ x, किसका डेरिवेटिव, इसका, विथ रिस्पेक्ट टू x। यहां पे जो होता है वो विथ रिस्पेक्ट टू के आगे लगाना हमेशा, रिमेंबर this, बराबर। किसका डेरिवेटिव, जो ब्रैकेट में होता है उसका डेरिवेटिव, डेरिवेटिव ऑफ x, ये ब्रैकेट वाला x है और यहां पर जो x है वो नीचे वाला x है, बराबर। तो इसको कैसे बोलोगे, derivative of constant with respect to x। सब में विथ रिस्पेक्ट टू x ही है। जब जब फॉर्मूले हम करेंगे और मैक्सिमम नाइनटी नाइनटी फाइव परसेंट आपको विथ रिस्पेक्ट टू x ही करना है। जब चेंज आएगा, कभी कभी हो सकता है ये वेरिएबल चेंज हो, तब मैं बताऊंगा उस वक्त विथ रिस्पेक्ट टू थीटा कैसे क्या चेंज होता है, सेम ही होता है, बराबर। लेकिन ध्यान में रखते वक्त फॉर्मूले जब ध्यान में रख रहे हैं तो विथ रिस्पेक्ट टू x रख रहे हैं, बराबर, क्योंकि हर एक जगह पे आपको d by D x दिख रहा है। इसको कैसे पढ़ूंगा, derivative of x raise to n with respect to x क्या होता है, is equal to n into x raise to n minus one. अगर आगे मैंने कभी, मैं इतना लंबे बातें नहीं करूंगा हमेशा, मैं अभी बता रहा हूं ये इसका मीनिंग क्या होता है, पढ़ना कैसे है एक्चुअली। मैं आपको इतना ही पूछूंगा, x का डेरिवेटिव बता, आप बोलेंगे वन, बात खत्म। ऐसी बात होगी। जब मैं प्रॉब्लम सॉल्व करूंगा तो क्या होगा, जहां जहां जरूरत पड़ेगी x का डेरिवेटिव वन, कांस्टेंट का डेरिवेटिव क्या है सर जीरो, ऐसे पूछूंगा मैं, हमेशा ऐसे नहीं बोलूंगा derivative of constant with respect to x is equal to zero, ठीक, समझ रहे हो बात, ठीक है, ओके। डेरिवेटिव ऑफ या फिर डेरिवेटिव का डिफरेंशिएशन, ऐसा भी बोल सकते हैं, differentiation of e raise to x with respect to x क्या होता है, e रेस टू x का e रेस टू x होता है। मैं आपको पूछूंगा रूट एक्स का रूट एक्स का फॉर्मूला बता डेरिवेटिव का, आप क्या बोलोगे sir one upon two root x. Log x का बता one upon x, log x with log x to the base a का बता one upon x into log a, sine x का बता cos x, cos x का बता माइनस साइन एक्स, बराबर। ये फॉर्मूली है।
ये सारे फॉर्मूले आपको ध्यान में रखने पड़ेंगे, बराबर। और ये बेसिक फॉर्मूला, और भी इतने ही नहीं है, ऐसा मत समझना इतने फॉर्मूले वो बात नहीं, ये बेसिक मैंने छोटे छोटे लिखे हैं, शुरुआत में हम इनसे करने वाले हैं, आगे धीरे धीरे हम कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ाएंगे, और अभी उनकी जरूरत भी नहीं है, इनकी जरूरत है वही मैंने लिखे हैं यहाँ पर, बराबर। फॉर्मूले का डेरिवेटिव का शीट नीचे डिस्क्रिप्शन में, अपने वेबसाइट पे जाओ, नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा आपको लिंक, वहां पे डेरिवेटिव का शीट का फॉर्मूला फॉर्मूला शीट डाउनलोड करो। फॉर्मूला शीट तो आपको कहीं भी मिल पाएगा, लेकिन हम मैंने जो शीट बनाया है उसको फॉलो करो। क्यों? क्योंकि जो फॉर्मूले जरूरी है एग्जैक्टली आपके लिए वो मैंने दिए हैं, जिस सीक्वेंस में होने चाहिए वो सीक्वेंस में दिए, ऐसे वैसे कहीं से भी मत उठाओ फॉर्मूले, बराबर, क्योंकि कहीं से भी कुछ भी फॉर्मूले हो तो डिफिकल्ट होगा याद रखने के लिए, बराबर। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सर हमको पढ़ना कैसे है, ये तो आ गया। डिफरेंशिएशन दुनिया में क्यों आया? क्योंकि इसके कुछ रियल लाइफ एप्लीकेशंस होते हैं हर एक चीज के, इसलिए आया दुनिया में। आगे आपका कितना इसका यूज होगा जिंदगी में आगे जाके पता नहीं। आप कौन सी मेरे जैसे टीचर बनेंगे तो यूज जरूर होगा, आपको ये इसके ऊपर सिखाना पड़ेगा आपको, बराबर। आप मैथमेटिशियन बन जाओगे, यूज जरूर होगा। आप किसी और फील्ड में जाओगे, हो सकता है आप क्या काम करते हो उस पर डिपेंड है, लेकिन हर एक के लिए ये पता होना बहुत जरूरी है। डायरेक्टली इनडायरेक्टली हमेशा यूज होगा, बराबर। Okay sir, okay okay okay, depends on your work. आगे जाके जिंदगी में आप किस साइड में जाते हो, किस फील्ड में जाते हो, डिपेंड है उस पर। अगर आप ऐसे फील्ड में जाते हो जहां पर इसका यूज है ही नहीं तो नहीं होगा। लेकिन अभी के लिए हम एग्जाम को ध्यान में रख रहे हैं। एग्जाम तो एग्जाम क्लियर होगा तभी तो आगे जिंदगी में बढ़ेंगे <laughs> बराबर सर सब। इसलिए सर हमें क्या बताओ, सिर्फ एग्जाम के बारे में चर्चा करते हैं। चलो चलो शुरू करते हैं। हाँ सर, हाँ सर। तो सबसे पहला जो फॉर्मूला है, कांस्टेंट का डेरिवेटिव जीरो होता है, x का विद रिस्पेक्ट x और सब का विद रिस्पेक्ट x ही है। जैसे कि मैंने x का derivative one, x raise to n का n into x raise to, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है और सबसे ज्यादा यूज होने वाला फॉर्मूला है, बराबर। तो इसके ऊपर थोड़े से हम अलग से बात करने वाले हैं, बराबर। फॉर्मूला क्या है यहां पर लिख रहा हूं मैं फिर से, d by d x of x raise to n n into x raise to n minus, directly indirectly बहुत बार यूज होगा, मैक्सिमम यूज होने वाला फॉर्मूला है, बराबर। इसलिए इसको यूज कैसे करते हैं ये मैं बताऊंगा आपको, बराबर। ये फॉर्मूला कब आपके दिमाग में आना चाहिए, क्योंकि यहां पर बात सबसे बड़ा प्रॉब्लम यही होता है, अगर फॉर्मूले आपको सारे के सारे याद भी है तो कहां पर कौन सा यूज करना है ये तो पता चलना चाहिए आपको, समझ में तो आना, अरे यहां पे ये फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा, ऐसा समझ में तो आना चाहिए। ये कैसे आएगा समझ में? थोड़ा सा कॉमन सेंस और थोड़ी सी ज्यादा प्रैक्टिस। <laughs> कॉमन सेंस थोड़ा और प्रैक्टिस ज्यादा, ये दोनों चीजें कॉम्बिनेशन हो गया तो पता चलेगा। मैंने क्या किया है प्रैक्टिस की वजह से, मैंने बहुत बार पढ़ा है, सैकड़ों बार पढ़ा है मैंने, मुन्ने अभी तक सैकड़ों सैकड़ों बार पढ़ाया है डेरिवेटिव, इसलिए अभी मुझे ज्यादा जरूरत नहीं है। लेकिन आप एग्जाम ओरिएंटेड कर रहे हो तो एग्जाम के लिए जितनी प्रैक्टिस जरूरी है उतना जरूर करना पड़ेगा आपको, ठीक है। ओके, सबसे पहला काम क्या है, फॉर्मूली बाय हार्ट। इसको कुछ भी करो, रट्टा मारो, एक बार एक फॉर्मूला दस बार रोज लिखो, एक फॉर्मूला दस बार रोज हो जाएगा भाई। क्या है इसमें? लोग यार बड़े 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 रिसर्च करके कुछ ना कुछ इनोवेशन करते हैं, मिसाइल बनाते हैं, ये इतना छोटा काम नहीं कर सकते। फिर हमारे इंसानियत का किस काम के, हम इंसान क्या इस किस टाइप के हो गए फिर? अरे लोग दुनिया में इतने बड़े बड़े काम कर रहे हैं, हमें इतना छोटा काम नहीं आता है क्या? अरे तो ये फॉर्मूले सर याद नहीं रहते हैं, ऐसा ऐसा मत बोलो। बराबर, जहां जहां ट्रिक फॉर्मूले आसान कैसे याद रखेंगे, आसान कैसे हो जाएंगे, वहां पर मैं बताऊंगा। बराबर, ओके ओके सर, यहां पर करते हैं शुरुआत। तो ये यूज कब करना है, सबसे पहला एक एग्जांपल लेते हैं। आपको किसका डेरिवेटिव फाइंड करना है, derivative of x square. Okay, तो इसको ध्यान में कैसे रखना है, कांस्टेंट सिर पे होगा, कहां पर होगा, नीचे वेरिएबल होगा और उस वेरिएबल के सिर पे कांस्टेंट होगा, तब आपको ये फॉर्मूला याद आना चाहिए। Remember this, very important. Variable के ऊपर कांस्टेंट होगा तब ये फॉर्मूला याद आना चाहिए। कौन सा? ये वाला, ठीक है, ओके। हम हम प्रॉब्लम्स लेंगे, हम इतने प्रैक्टिस करेंगे कि आपको परफेक्ट हो ही जाएगा, लेकिन पहले मैं बता रहा हूं आपको। अब ये वेरिएबल कौन होता है सर? ये होता है variable, d by d x है ना यहाँ पर, ये हो गया x, यहाँ पर वेरिएबल है, बराबर। तो यहाँ पर x variable हो गया और टू क्या है, टू कांस्टेंट है, सबको पता है टू नंबर होता है, कांस्टेंट होता है। तो वेरिएबल के सिर पे कांस्टेंट है कि नहीं, यहाँ पर है कि नहीं वेरिएबल के सिर पे कांस्टेंट? हाँ सर है। तो वेरिएबल के सिर पे अगर कांस्टेंट है तो कौन सा प्रॉब्लम, कौन सा फॉर्मूला को मैच हो रहा है, x raise to N, क्योंकि x variable है और n constant है ना, x variable है n constant है, बराबर। यहां पर भी देखो x variable to constant बराबर मैच हो रहा है, नीचे वेरिएबल ऊपर कांस्टेंट, नीचे वेरिएबल ऊपर कांस्टेंट, तो बराबर मैच हो रहा है, इसलिए यही फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा, बराबर। तो n की जगह पे यहां पर क्या है, यहां पर लिखता हूं मैं x raise to N के साथ मैच हो रहा है ये, बराबर। तो n की वैल्यू यहां पर क्या होगी, where n is equal to two, n की जगह पे कितना है टू, तो यहां पर राइट साइड में n की जगह पे मैं टू रखूंगा, मेरा काम हो गया, बराबर। तो क्या करूंगा, इसका डेरिवेटिव कैसे आएगा फिर, n into मतलब टू इंटू एक्स को, x की जगह पे x ही है तो x as it is, n की जगह पे कितना डालना है हमें टू माइनस वन, बराबर। तो ये कितना आया two x, two minus one कितना होता है one, x raise to one, किसी भी नंबर के किसी भी चीज के ऊपर अगर वन होता है उसका पावर, तो नहीं लिखा तो भी चलता है, बराबर। ये two x raise to one मतलब टू एक्स ही होता है, यहां पर वन होता है वो दिखता नहीं, बराबर। हाँ सर, वन नहीं लिखा तो चलेगा, समझ में आ गया। सबसे छोटा सा सबसे सीधा सा प्रॉब्लम एक छोटा सा बताया मैंने आपको, इसका यूज कब आपको याद आना चाहिए। थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स बताता हूं, चलिए थोड़ा सा, ठीक है। हाँ सर, दूसरा एग्जांपल लेते हैं, d by d x of x raise to minus three लेता हूं। अब x क्या है, variable, minus three constant, variable raise to constant मतलब x raise to n ही यहां पर अप्लाई होगा, बराबर, नीचे x ऊपर n। तो क्या करना है, यही फॉर्मूला है, सामने लिख के जो ऊपर है, जो ऊपर बैठा है वो आएगा सामने, सामने लिख के एक से कम करना है, सामने लिख के एक से कम करो। यहां पर करना क्या है, सामने लिख के किसको, ऊपर वाले को, ऊपर वा, ऊपर वाले को सामने लिख के एक से कम करो, ऊपर वाले को सामने लिख के एक से कम करो, बात खत्म। करना क्या है, ऊपर वाले को क्या किया है मैंने यहां पर, ऊपर वाले को सामने लिखा और एक से कम किया। देखो यहां पर ये डायरेक्ट भी कर सकते हो, यहां से आप आगे जब जब आगे बढ़ेंगे तो ये स्टेप मैं नहीं लिखूंगा, यहां से आगे डायरेक्टली आऊंगा। क्यों? क्योंकि ऊपर वाले को सामने लिख के एक से कम किया ना, ऊपर वाला कितना था टू, सामने आया और टू को एक से कम किया तो कितना आता है, एक आता है। ऊपर वाले को सामने लिख के एक से कम करो, बात खत्म। तो यहां पर वही करने वाले हैं, ऊपर वाले को सामने लिखा और माइनस वन किया मतलब एक से कम किया, तो ये कितना आया माइनस थ्री माइनस वन, सबको पता है माइनस फोर होता है, बात खत्म। और एक लेते हैं, अब मैं one upon x raise to four लिखता हूं। अब आप बोलोगे ये तो इस टाइप का है ही नहीं, ये वन अपॉन वगैरह सर ये फॉर्मूला वन अपॉन को मैच नहीं होता है, होता है इसी टाइप में। क्यों क्यों अगर मैं एक्स रेस टू फोर ऊपर लेके आता हूं तो कैसे दिखेगा वो, x raise to four अगर ऊपर लेके आता हूं तो ये ऐसे लिखता है, ऐसे दिखता है। क्यों सर क्यों? क्योंकि हमको एक बात पता है ना, one upon x raise to n is equal to x raise to minus n होता है ना। अगर ऊपर नीचे, ऊपर का नीचे, नीचे का ऊपर हाथ लाते हो तो पावर का साइन चेंज करना पड़ता है, प्लस होगा तो माइनस करो, माइनस होगा तो प्लस करो। ओके सर, यहाँ पे अगर माइनस फोर होता तो ये प्लस फोर करता। ओके, तो हो गया ना इसके जैसा ही। क्या करना है, ऊपर लिख, सामने लिख के ऊपर वाले को सामने लिखो, ऊपर वाले को सामने लिखा और उसको एक से कम करो। माइनस फोर को एक से कम किया तो वो माइनस फाइव बन जाता है, क्योंकि निगेटिव नंबर है, बराबर। ओके, बात खत्म। हाँ सर, अब एक काम करते हैं और एक लेता हूं, root x cube, root of x cube. यहां पे रूट एक्स होता तो रूट एक्स के लिए तो डायरेक्ट फॉर्मूला हमारे पास। रूट ऑफ एक्स क्यूब का कैसे करेंगे? या फिर या फिर यहां पर एक काम करता हूं मैं, इसको आप ऐसे भी कर सकते हो या फिर ऐसे भी कर सकते हो, ठीक है। तो रूट ऑफ एक्स क्यूब का इससे अच्छा मैं उसके पहले ये वाला लेता हूं, x raise to three by two लेते हैं, चलो x raise to three by two. अब ये x raise to three by two बराबर, नीचे वेरिएबल ऊपर कांस्टेंट, तो इसे फॉर्मूले में बैठते हैं। करना क्या है हमको, करना क्या है, सामने लिखा थ्री बाई टू को, ऊपर वाला सामने आया और एक से माइनस किया। अब three by two minus one, ये बच्चों वाला खेल है, ये स्कूल में किया था। Two into one two, three by two minus one कितना आता है, वन बाई टू आता है ना, क्लियर। तो ये हो गया इसका फाइनल आंसर। ऐसा कुछ भी कॉम्बिनेशन हो सकता है, मतलब वन अपॉन हो तो आपको समझ में ऊपर नीचे करके अगर एक्स रेस टू एन के फॉर्म में आता है तो उसको थोड़ा सा इधर उधर एडजस्ट करके आप इस, लेकिन ये एग्जाम में नहीं आएगा, ये बस इसके लिए प्रैक्टिस ले रहा हूँ। एग्जाम में ऐसे सवाल इतने सिंपल वाले नहीं आते, बराबर, लेकिन आपको पता होना चाहिए एक्स रेस टू एन कब यूज करना है, क्यों यूज करना है। अब इस फॉर्मूला को तो समझ में आ गया सर कब यूज करना है। अब ये वाला फॉर्मूला तो डायरेक्टली रूट एक्स के लिए, इसमें समझाने का कुछ है ही नहीं, बराबर। ये तो ई रेस टू एक्स के लिए अप्लाई होगा सिर्फ, लॉग एक्स भी लॉग एक्स। ये वाला जो है, ये वाला इसके बारे में मुझे बताना है थोड़ा, इसके बारे में मुझे थोड़ा बताना है। कौन सा सर, कौन सा? ये लॉग ए एक्स का फॉर्मूला कब यूज होगा? मान लीजिए आपको ऐसा आया, Log of x base का टू आया, बराबर। ए की जगह पे कितना है, टू है, तो आप क्या करोगे, राइट साइड का जो भी है वन अपॉन एक्स, ए की जगह पे टू डालोगे, बात खत्म। तब ये यूज करना है, साइन एक्स का साइन एक्स के लिए, कॉस एक्स का कॉस एक्स के लिए, बराबर, क्लियर। तो इसमें ये फॉर्मूला आपको कुछ भी करके अभी के अभी वीडियो आप जब ये देखोगे, आप जब ये पढ़ोगे, ये होने के बाद आपको आज के आज ये फॉर्मूले परफेक्ट कर लेने हैं। क्लियर? हाँ सर, हाँ सर, वो करेंगे हम, don't worry, ठीक है। और मैं आपको एक एग्जांपल दे दूंगा एक्स रेस टू एन के ऊपर, आप सोच लेना उसको कैसे करने हैं। तो होमवर्क समझो, जो समझना है समझ लो। मैं आपको एक दे रहा हूं एग्जांपल। मुझे चाहिए derivative of one upon one upon x raise to one upon x raise to minus five by two, one upon x raise to minus five by two, इसका क्या आता है कमेंट सेक्शन में बताना है। क्लियर? इसका डेरिवेटिव जो भी आता है कमेंट सेक्शन में। तो ये था स्टार्टिंग का, स्टार्टिंग का ही मतलब ये फॉर्मूले, और हम इसके आगे पढ़ेंगे, एडवांस लेवल पे जाएंगे, जो भी आपको एग्जाम में आता है फिर से वही करेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वगैरह सारी चीजें परफेक्ट करेंगे, don't worry, ठीक है। तो करते हैं अगला टॉपिक।